नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube channel पर अपने mobile फ़ोन से लाइव कैसे आ सकते हैं, कैसे जो है लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों ध्यान से देखिएगा वीडियो को, मैं एक एक चीज़ बताऊंगा कि कैसे आपको अपने लाइव में कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, कौन-कौन सी सेटिंग्स को कैसे कैसे करके जो है आपको अपने चैनल पर आसानी से लाइव स्ट्रीमिंग करना है। तो फाइनली दोस्तों मैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुका हूँ। तो आपको जो है सबसे पहले क्या करना है कि अपने फ़ोन में यूट्यूब का एप्लीकेशन इस तरह से ओपन कर लेना है। उसके बाद ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे प्लस का आइकन दिखाई देगा, तो प्लस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपके सामने इस तरह से कुछ ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको गो लाइव का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको लाइव करने के लिए गो लाइव पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने आपके फ़ोन का कैमरा ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आपको ऑप्शन मिलता है कैमरा चेंज करने का, आपको आगे कैमरे से करना है या फिर पीछे के कैमरे से करना है। तो इस तरह से यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं। बैक कैमरा चालू हो गया, फिर फ्रंट कैमरा चालू हो गया। तो उसके बाद आपको आपके चैनल का नेम यहाँ पे दिखाई देता है कि आप किस चैनल पे लाइव कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे टाइटल डालने का ऑप्शन आ जाता है कि आप अपने आ, मतलब लाइव स्ट्रीमिंग का कोई टाइटल रखना चाहते हैं। जैसे आप अपनी किसी वीडियो को अपलोड करते हैं तो उसमें टाइटल डालते हैं, तो यहाँ पे भी आपको टाइटल डालने का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको कोई टाइटल देना है अपने लाइव स्ट्रीम का तो टाइटल दे दे सकते हैं। अगर आपको कोई भी टाइटल नहीं देना है तो यहाँ पे एक मतलब पहले से टाइटल लिखा हुआ आएगा, आपके चैनल का नेम रहेगा, उसके आगे is live, जैसे कि आप देख सकते हैं Technolite sp is live. उसके बाद टाइटल हो गया। फिर आपको जो है ऑप्शन मिल जाता है विजिबिलिटी का। तो मैं आपको एक बता देता हूं कि जब भी आपको लाइव करना है विजिबिलिटी को पब्लिश करके ही तभी जो है लाइव आना है अपने चैनल पर। अगर लाइव रहेंगे मतलब इसको पब्लिश किए रहेंगे तभी आपके लाइव का नोटिफिकेशन आपके ऑडियंस तक पहुंचेगा, नहीं तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आप अपने चैनल पर लाइव कर रहे हैं। कहने का मतलब अगर अनलिस्टेड पर आप लाइव करेंगे तो किसी को भी पता नहीं चलेगा कि आप अपने चैनल पर लाइव कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपको ऑप्शन मिल जाता है ऑडियंस का। अगर आप जो है लाइव बच्चों के लिए कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे yes it's made for kids पर आपको क्लिक कर देना है। तो मेरी लाइव बच्चों के लिए नहीं है तो मैं यस पर नहीं क्लिक करूँगा, नो पर ही रहने देता हूँ और बैक आ जाता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको ऑप्शन मिल जाता है इनवाइट गेस्ट का, गो लाइव टुगेदर। कहने का मतलब अगर आप अकेले नहीं लाइव करना चाहते हैं, अपने लाइव में किसी और को जोड़ना चाहते हैं, एक साथ दो लोग लाइव करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, इसको इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा इनवाइट करने का। तो जिसको आप अपने लाइव में जोड़ना चाहते हैं आपको उसको इन्वाइट करना है और इन्वाइट करने के बाद दोनों लोगों को जोड़ लेना है, एक साथ दोनों लोग आसानी से लाइव कर पाएंगे। तो मुझे अकेले ही लाइव करना है तो मैं इसको ऑफ ही रहने देता हूँ। उसके बाद डिस्क्रिप्शन लिखने का ऑप्शन मिल जाता है आपको। ठीक उसी तरह से जैसे आप वीडियो अपलोड करते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, उसी तरह से यहाँ पे आपको अपने लाइव का भी डिस्क्रिप्शन लिखने का ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आपको लिखना है तो लिख सकते हैं, तो मुझे कोई भी डिस्क्रिप्शन नहीं लिखना है। उसके बाद दोस्तों लोकेशन का ऑप्शन है। अगर आप जो है अपनी लोकेशन को शेयर करना चाहते हैं कि आप किस जगह से लोकेशन मतलब लाइव कर रहे हैं, तो इस तरह से लोकेशन लोगों को बताना चाहते हैं तो आपको इसको इनेबल कर देना है। अगर आप अपने लोकेशन को बचाना चाहते हैं, नहीं शेयर करना चाहते हैं, तो जो है इसको आपको ऑफ ही रखना है। अगर आप अपने घर से लाइव कर रहे हैं तो लोकेशन को बंद ही रखिएगा। अगर आप बाहर से लाइव करना है तो लोकेशन को आपको ऑन करके रखना है, जिससे लोगों को पता चले कि आप कहाँ से लाइव कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रीन कास्ट का ऑप्शन मिल जाता है। इसका मतलब है दोस्तों अगर आप इसको इनेबल कर देते हो तो आपके फ़ोन की स्क्रीन लाइव में लोगों के पास जाएगी। जैसे कोई गेमिंग चैनल होता है तो गेमिंग में क्या है कि उसको गेम खेलते हुए दिखाना होता है, लाइव आना होता है, तो वो जो है इस ऑप्शन को इनेबल करके लाइव करता है। कहने का मतलब कि अगर आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन को लाइव करना है तो आपको इस ऑप्शन को इनेबल कर देना है। तो आप जो भी कुछ अपने फ़ोन में करेंगे, फ़ोन की स्क्रीन आपको जो है आपके ऑडियंस को लाइव दिखाई देगी। तो मुझे अपने फ़ोन की स्क्रीन को लाइव करना नहीं है, मुझे फेस वाला लाइव करना है, तो मैं इसको बंद ही रखूँगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे शेड्यूल फॉर लेटर का ऑप्शन मिल जाता है। अपनी लाइव को शेड्यूल करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, तो मुझे शेड्यूल नहीं करना है। फिर आपको लास्ट में ऑप्शन मिल जाता है एडवांस सेटिंग का। तो मैं अभी देखता हूँ कि एडवांस सेटिंग में क्या मिलता है, तो मैं एडवांस सेटिंग पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि अलाउ चैट है तो आपको इसको इनेबल रखना है, अलाउ रिएक्शन है आपको इसको इनेबल रखना है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप अपने लाइव में कोई स्पॉन्सरशिप कर रहे हैं किसी प्रोडक्ट का या कुछ भी पेड प्रमोशन कर रहे हैं तो इसको आपको इनेबल कर देना है। उसके बाद है इनेबल मोनेटाइजेशन। अगर आप चाहते हैं कि आपका लाइव जो है मोनेटाइज हो, आपके लाइव में ऐड आए, तो आपको इनेबल मोनेटाइजेशन जो है इनेबल करके रखना है। तो मैं जो है इसको अभी इनेबल नहीं करूँगा। उसके बाद दोस्तों लास्ट वाला ऑप्शन है ओरिएंटेशन। कहने का मतलब कि आप इस तरह से खड़ा मोबाइल जो है करके लाइव करना चाहते हैं या फिर इस तरह से मोबाइल करके लाइव करना चाहते हैं, इसमें जो है यही चीज़ का सेटिंग है। आपको इस पर मैं क्लिक करके दिखा देता हूँ। अगर आपको खड़ा मोबाइल से लाइव करना है इस तरह से तो आपको पहले वाले पर क्लिक रखना है। अगर आपको ऐसे लाइव करना है तो आपको दूसरे वाले पर क्लिक करके तब लाइव जाना है। तो मुझे ऐसे ही लाइव करना है तो मैं पहले वाले पर ही जो है क्लिक रहने देता हूँ। उसके बाद मैं बैक आ जाता हूँ, एक बार फिर से बैक आ जाता हूँ। तो इतना सेटिंग करने के बाद दोस्तों लास्ट में आपको क्या करना है कि जो यहाँ पे विजिबिलिटी अनलिस्टेड है यहाँ पे क्लिक करके आपको पब्लिश जो है क्लिक कर लेना है। तो मैं यहाँ पे पब्लिश नहीं करूँगा क्योंकि मैं लाइव करने का तरीका बता रहा हूँ, नहीं तो जो है मैं अपने इस चैनल पर लाइव आ जाऊँगा। तो आपको कर लेना है, मैं फिलहाल आपको अनलिस्टेड पर ही बता दे रहा हूँ। तो जब आप पब्लिश कर लें तो आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है, यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको थंबनेल लगाने के लिए बोलेगा कि क्या आप कोई थंबनेल लगाना चाहते हैं आप जो है अपने लाइव में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पेन का आइकन है, यहाँ पे पेन के आइकन पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको टेक थंबनेल दूसरा ऑप्शन जो है टेक थंबनेल का ऑप्शन है, मतलब अगर इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहीं पे कैमरा ओपन होगा और इस तरह से आपको अपना फेस दिखाना है, जो भी थंबनेल में लगाना है, इस तरह से फोटो क्लिक हो जाएगा और वही फोटो आपके थंबनेल में सेट हो जाएगा। अगर आप अपने गैलरी से कोई थंबनेल आपने पहले से बना रखा है, लाइव आने वाला थंबनेल गैलरी से लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ऑप्शन है अपलोड थंबनेल का, इस पर क्लिक करना है, गैलरी में जाना है। गैलरी में जाने के बाद वहाँ से उस थंबनेल को क्लिक कर लेना है, तो वही थंबनेल यहाँ पे सेट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे आपको गो लाइव का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो लाइव जाने के लिए आपको गो लाइव पर इस तरह से क्लिक कर देना है। तो उसके बाद दोस्तों आप इस तरह से लाइव जो है कनेक्टिंग हो जाएंगे। तो देख सकते हैं मैं जो है अपने mobile में मतलब अपने चैनल पर लाइव आ चुका हूं। दोस्तों मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूं, इसलिए माइक्रोफोन is unavailable बता रहा है, तो मैं इसको ओके कर देता हूं। यहाँ पे आपको ऊपर दिखाई देगा लाइव कि आपने कितना टाइम लाइव कर लिया है, कितने मिनट कितने घंटे। उसके बाद यहाँ पे आप को दिखाई देगा दूसरे नंबर पर कि कितने लोग आपके लाइव में जुड़े हैं। उसके बाद यहाँ पे दिखाई देगा कि आपके लाइव को कितने लोगों ने लाइक किया है। नीचे आपको कुछ ऑप्शन मिल जाता है। पहला ऑप्शन है कैमरे को चेंज करने का कि आपको फ्रंट कैमरा चालू करना है या फिर बैक कैमरा चालू करना है। दूसरा ऑप्शन आपको मिल जाता है चैट का कि आपको मतलब चैट में कैसे सेटिंग करना है, आपको टॉप चैट देखना है या फिर लाइव चैट या फिर सुपर चैट या फिर जो है आपको सभी चैट को हाइड करना है। तो इस तरह से आपको अपने हिसाब से चैट को की जो है सेटिंग कर लेना है। फिर दोस्तों आपको तीसरा ऑप्शन मिल जाता है, यह है फ़िल्टर का। आप अपनी वीडियो में फ़िल्टर लगा सकते हैं, तो मुझे कोई भी फ़िल्टर नहीं लगाना है। ये प्लस वाला आइकन है, यहाँ पे जो है स्टार्ट अ पोल, कोई पोल डालना चाहते हैं अपने लाइव में तो पोल डाल सकते हैं, तो मुझे पोल नहीं डालना है। यहाँ पे थ्री डॉट है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप अपनी लाइव को शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे बस इतना ही है, बाकी ज़्यादा कुछ खास है नहीं। तो इस तरह से आपको जितनी देर लाइव करना हो लाइव कर लेना है। लाइव करने के बाद जब आपको लाइव ख़त्म करना हो तो यहाँ पे आपको क्रॉस का निशान दिखाई दे रहा है ऊपर दाहिनी तरफ कोने में, यहाँ पे इसी क्रॉस पर आपको क्लिक करना है। फिर ये कह रहा है कि are you sure that you want to stop streaming, मतलब आप अपनी स्ट्रीमिंग को ख़त्म करना चाहते हैं, आप श्योर हैं, तो मैं श्योर हूँ, ओके पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आप आसानी से अपने चैनल पर लाइव आ सकते हैं। जो भी सेटिंग्स थी मैंने आपको बता दिया है।